नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस YouTube channel में। तो दोस्तों, कुछ ही दिनों में ये आपका SCHOLARSHIP KA FORM डलने वाला है, ये ऑनलाइन, ठीक है, ये आपका FORM भरा जाएगा। FORM भरने से पहले आपको क्या-क्या DOCUMENT आपको रेडी करना है, ठीक है, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे क्या-क्या वो DOCUMENT है जो आपको, ठीक है, FORM भरते समय आपको चाहिए, क्या-क्या ओरिजिनल चाहिए, क्या आपको फ़ोटो डुप्लीकेट चाहिए, इन सभी बातों को आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। अगर इस चैनल पर आप नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे DOCUMENT में ये आपका आय प्रमाण पत्र। आय प्रमाण पत्र आपको ओरिजिनल लगेगा, ठीक है, आपका बारकोड वाला तहसीलदार से आपका जारी किया हुआ होना चाहिए आपका आय प्रमाण पत्र। ये आपका पाँच से, ठीक है, सात दिन में आपका बन जाता है आय प्रमाण पत्र। इसीलिए सबसे पहले आपको इसी को बनवा कर रख लेना है ताकि बाद में आपको इधर उधर हड़बड़ हड़बड़ ना करना पड़े। अगला है ये आपका जाति प्रमाण पत्र। जाति प्रमाण पत्र ये आपका बारकोड वाला होना चाहिए, जो अभी ऑनलाइन तरीके से बन रहा है वो वाला आपका होना चाहिए। पुराना है वो भी चल जाएगा, लेकिन अगर ये रहता है बारकोड वाला तो ये ज़्यादा बेटर रहता है। इसी तरह आपका निवास प्रमाण पत्र ही, ठीक है, न्यू होना चाहिए, ये आपका बारकोड वाला। इसमें आपको, ठीक है, ये तो ओरिजिनल आपको जमा करना नहीं पड़ेगा जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र को, आय प्रमाण पत्र को ही आपको, ठीक है, आपके स्कूल या फिर कॉलेज में ओरिजिनल जमा करना रहता है। उसके बाद चौथे नंबर पर है ये आपका दसवीं और बारहवीं की अंक सूची और आपका अंतिम कक्षा की अंक सूची आपको इसमें लगेगा। फिर पाँचवें नंबर में आपका आधार कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर, ठीक है, लिंक होना चाहिए, वही मोबाइल नंबर वही आधार कार्ड को आपको देना है। अगला है राशन कार्ड, ठीक है, राशन कार्ड में आपका नाम होना चाहिए। फिर अगला है बैंक का पासबुक आपके पास होना चाहिए, खुद का आईएफएससी कोड सहित आपका होना चाहिए। पता चल रहा है कि उसमें आईएफएससी कोड ही नहीं है, ऐसा आपको नहीं होना चाहिए। फिर अगला है आपका पासपोर्ट साइज फ़ोटो, ठीक है, एक फ़ोटो लगेगा, ठीक है, कॉलेज का आपका प्रवेश की रसीद लगेगा, इसमें आपका सिग्नेचर भी होना चाहिए। फिर आपका अंतिम में दसवें नंबर पर, ठीक है, मोस्ट आईएमपी जिसे बोला जाए, मोबाइल नंबर, ठीक है, सभी के पास मोबाइल नंबर रहता है, लेकिन आपको मोबाइल नंबर एक्टिव होना चाहिए, ईमेल आईडी भी आपका एक्टिव होना चाहिए, ठीक है, उसमें ओटीपी वगैरह आएगा। और हाँ, FORM को आपको सावधानीपूर्वक भरना है, सभी DOCUMENT आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए तभी आप FORM को, ठीक है, भरना। सबसे पहले आप पहले से आप रेडी कर लेना इन सभी DOCUMENT को, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।